आपने रामकृष्ण परमहन्स के बारे में सुना है। उनके जीवन काल में ही लोग उन्हें भगवान की तरह पूछते थे। वे लोगों से बात कर रहे होते और वे कहते जरा ठहरो। वे अंदर जाते और अपनी पत्नी से पूछते आज खाने में क्या है। उनकी पत्नी शारदा को इससे बहुत शर्मिंदगी होती थी। उन्होंने कहा रोने का कोई मतलब नहीं है, समय आ गया है। क्यूंकि वे बुरे डिजाइनर के ग्राग नहीं बनना चाहते। अब मैं चाहता हूं कि इस समय मैं जो भी कह रहा हूं आप उसे सही संदर्भ में समझें क्यूंकि इसे असानी से गलत समझा जा सकता है। आत्म ज्यान क्या है। साठ के दशक में एक समय था कैलिफोनिया में एड जलते थे, जो बताते थे कि अगर आप भारत जाते हैं तो इसमें 12 साल लगेंगे। 25 डॉलर, यहां आप एक घंटे में आत्म ज्यानी हो सकते हैं। ऐसे एड जलते थे। जहां आपको बस हेड़फोन पहनने होते थे, फैंसी दिखने वाले चश्मे पहनने होते थे और वे आपको कुछ खिलाएंगे भी, इन सबसे आपको एक मनोविकारी अनुभव होता था। तो लोग विग्यापन देते थे। तो आत्म ज्यान है क्या? हम बार-बार ये कह रहे हैं, असतोमासदगमया, असतोमासदगमया, इसका मतलब ये है, कि हम खुद को जगाने की कोशिश कर रहे हैं, कि मैं असत्य से सत्य की और जाना चाहता हूँ इसे समझने के बहुत सारे तरीके हैं, इसे बहुत ही सरल तरीके से रखें तो आपके बारे में बुन्यादी जूट ये है कि इस समय आप जो नहीं है उसे आप मैं के रूप में अनुभव कर रहे हैं ये धर्ती का एक टुकड़ा है हमने बार-बार ये कहा है पर इस समय आप इसे मैं के रूप में अनुभव कर रहे हैं ये एक जूट है, है ना? अगर मैं सोफे को मैं मैं समझूँ, तो निश्चित रूप से मुझे डॉक्टर की जरूत होगी, है ना? हाँ या ना? तो अगर आपको लगता है, मैं ये लोटा हूँ, तो आपको जरूर कोई परिशानी है, है ना? अगर मुझे लगता है, कि मैं एक पात्र हूँ, तो मुझे इलाज की जरूत है, पर मेरा शरीर इसे भी इस धर्ती से निकाला गया था, हाँ? ये भी धर्ती का एक टुकड़ा है, और ये भी धर्ती का ही टुकड़ा है, है ना? अगर मैं सोच सकता हूँ कि ये मैं हूँ, तो मैं ये क्यों नहीं सोच सकता कि ये मैं हूँ? ऐसा लगता है कि मेरा दिमाग कुछ अलग है, अच्छा है, है ना? ऐसा दिमाग मदद करेगा, पर निश्चित रूप से ये पागलपन है, है ना? मेरा ये होना पक्का पागलपन है क्रिपया ऐसे देखी मेरा ये होना क्या ये पागलपन नहीं है आपकी सुविधा केवल यही है कि हर कोई ऐसा है हाँ, पागल खाने में ऐसा ही होता है ऐसा ही होता है सिर्फ इसलिए कि हर कोई आपकी तरह है इससे ये चीज सही नहीं हो जाती मैं जानता हूँ कि हम एक लोगतांत्रिक देश है भहुमत राज करता है जो भी भहुमत कहता है वो सच बन जाता है पर अस्थित्व में ऐसे काम नहीं चलता जो है वो है जो नहीं है वो नहीं है बस यही अगर आप इसके साथ तालमेल में हैं तो जीवन एक तरीके से काम करता है अगर आप तालमेल में नहीं हैं तो जीवन दूसरे तरीके से काम करता है ये एक सरल सी बात है तो अगर आप जानते हैं कि मैं ये नहीं हूँ बुद्धी से नहीं अनुभव से आप बुरे नामों से बलाते हैं, जैसे मृत्यों. नई. मुझे लगता था कि मैं ये लोटा हूँ और मैंने इसे लगातार ढोया. एक दिन मुझे अनुभव हुआ, हे भगवान, ये मैं नहीं हूँ. अब मेरे लिए उसे नीचे रखकर बैठना सहच होगा है न? क्या ऐसा नहीं है? तो उन्होंने बस ये ही किया. आप इसे बढ़ा चड़ा रहे हैं. आत्म ग्यानी अपने शरीर को छोड़ कर चले जाते हैं. जब उन्हें बोध होता है कि वो ये नहीं हैं, तो वो इसे एक और रख देते हैं. अगर उन्हें थोड़ा सा और काम होता, तो वो इसे उठा सकते थे. उन्हें कोई काम नहीं था, वो इसे रखकर चले गए. ये जीने का समझदार तरीका है या नहीं? अगर आपको इस लोटे से काम हैं, तो आप इसे हर कहीं ढोएंगे. कोई काम नहीं है, तो आप इसे यहीं छोड़ देंगे. इसलिए जब आत्मग्यान होता है, तो 90 प्रतिशद ऐसा होता है, कि आत्मग्यान और शरीर छोड़ना एक ही समय पर होता है. जब तक आप शरीर की यंत्र प्रक्रिया को नहीं समझते, आप शरीर को बनाए नहीं रख सकते. जो लोग भक्ती के मार्क पर होते हैं, आम तोर पर आप देखेंगे, कि उनमें से ज्यादा तर जल्दी मर जाएंगे. ये मृत्यू नहीं है. जिस पल उन्हें ग्यान हुआ, वे शरीर को एक और रख कर चले गए. आप पूरा इतिहास देखिए, कितने ही योगियों और आत्मग्यानियों ने 28 से 36 साल की उम्र में शरीर छोड़ दिया. वे उसी उम्र में चले जाते हैं. क्या आपने इस पर ध्यान दिया है? भारत में ऐसे लोगों की भरमार रही है. उनके जाने का यही समय है. आपने रामकृष्ण परमहंस के बारे में सुना है? आपने विवेकानंद के बारे में सुना है? वे पहले योगी थे जो 1893 में युनाइट स्टेट्स आये थे. वे पहले योगी थे. उनके गुरु रामकृष्ण परमहंस थे. वे एक भक्त थे. उनकी एक देवी मा हैं. और वे समर्पे थे. और वे एकदम अलग ही तरह के हैं. उनके जीवनकाल में ही लोग उन्हें भगवान की तरह पूछते थे. उन्हें सूली पर नहीं चड़ाया गया. उनकी पूजा की गए क्यूंकि उनकी उपस्तिती बहुत ही अद्भुत थी. पर वे खाने को लेकर पागल थे. वे लोगों से बात कर रहे होते और वे कहते जरा ठहरो. वे अंदर जाते और अपनी पत्नी से पूछते आज खाने में क्या है? उनकी पत्नी शारदा को इससे बहुत शर्मिंदगी होती. वे कहती आपकी दिक्कत क्या है? यहां तक कि मैं भी खाने को लेकर परिशान नहीं हूँ. फिर आपको क्या समस्या है? हम आपको भगवान मानते हैं. खाने को लेकर ये कैसा पागल पन है? उन्होंने कहा ये ठीक है पर खाने में क्या है? एक दिन उनकी पत्नी को बहुत शर्मिंदगी हुई और वे बोली, मैं आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ. आप खाने को लेकर इतने पागल क्यूं है? वे बोले, आपको पता है देश के उस हिस्से में भोजन हमेशा, नहीं, भारत में हम ऐसी प्लेट में नहीं खाते हैं, हम ऐसी प्लेट में खाते हैं. इसे थाली कहा जाता है, खाने से पुरोसी हुई प्लेट को थाली कहा जाता है. वे बोले, जिस दिन तुम मेरे लिए थाली लाओ, तुम मेरे लिए भोजन लाओ, और अगर मैं खाने में कोई रुची ना दिखाऊं तो समझ जाना कि बस तीन दिन बचे हैं उन्होंने ये कहा और उसके बाद साथ साल बीद गए साथ साल बाद एक दिन उनकी हमेशा से ही एक जूले पर बैठकर खाने की आदद रही थी इसलिए वे इस जूले पर ही बैठकर खाते थे वे थाली लाएं और उन्होंने मूँ फेर लिया वे रोने लगी अचानक उन्हें एहसास हुआ केवल तीन दिन बचे उन्होंने कहा रोने का कोई मतलब नहीं है समय आ गया है तीन दिन बाद वे चले गए तो वे सजेतन रूप से भोजन की इच्छा पैदा कर रहे थे शरीर में बने रहने के लिए अगर वे भोजन की इच्छा नहीं करते तो वे चले जाते तो वे हर रोज खुद को बताते खाना, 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 खाना ये उनका स्वभाब नहीं है पर वे शरीर को चलाते रहने के लिए हर समय ये इच्छा पैदा कर रहे थे अगर सत्संग में बैठे बैठे उनका अनुभव बड़ा रूब ले लेता तो वे अचानक उठते और पूछते आज खाना क्या बनाया है मैं ये और वो खाना चाहता हूँ बस खाने के बारे में सोचना शरीर में टिके रहने के लिए एक सचेतिन इच्छा पैदा करना या तो आपको ऐसी कोई इच्छा पैदा करनी होगी या दूसरी तरह की तरकीबे हैं या आप में शरीर की यांत्री की समझ होनी चाहिए। शरीर की यंत्र प्रक्रिया समझने के लिए एक तरह की भागीदारी चाहिए। ये यूँ ही नहीं आती। आत्मग्यान एक पल में हो सकता है, पर समझ एक पल में नहीं आती। जन्मों तक काम करना पड़ता है